नमस्कार, न्यूज पीआर में आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे बिहार, देश, दुनिया से जुड़ी तमाम अहम खबरों का, जो आज के अखबार में प्रकाशित हुई है। तो बढ़ते हैं सबसे पहले अपने पहले खबर की तरफ।
धर्मस्थल आठवीं तक के स्कूल बंद, दुकानें आठ बजे रात तक ही खुलेंगी। कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर पाबंदियां फिर से लौट आई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार देर शाम हुई क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में महामारी की तीसरी लहर की रोकथाम को लेकर के नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है, जो 6 से 21 जनवरी तक प्रभावी रहेगी। इस अवधि में सीएम का समाज सुधार अभियान व जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम भी स्थगित रहेगा। गुरुवार से पूरे राज्य में धारा 144 और 10 से प्रातः 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू हो गया है। दुकानें रात 8 बजे तक ही खुलेंगी। सभी धार्मिक स्थल, सभी cinema hall, mall, shopping club, swimming pool, stadium, gym व उद्यान प्राइमरी से आठवीं तक के स्कूल एवं कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे, लेकिन ऑनलाइन शिक्षण कार्य जारी रहेगा। नौवीं तथा उसके ऊपर की क्लास से संबंधित स्कूल, कोचिंग एवं शिक्षण संस्थान 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुल सकेंगे। सत्रह जिलों में न्यूनतम पारा 10 से नीचे, अगले दो दिनों तक पूरे प्रदेश में कोल्ड डे के हालात। हिमाचल प्रदेश, कश्मीर व देश के अन्य उत्तरी राज्यों से आ रही सर्द पछुआ हवा के आने और नमी की वजह से कुहासा छाए रहने के से फिर से कनकनी बढ़ गई। अगले दो दिनों तक पटना समेत पूरा बिहार कोल्ड डे की चपेट में रहेगा। मंगलवार को भी पटना, गया, पूरा, बांका, पूर्णिया, छपरा, फारबिसगंज समेत कई शहर कोल्ड डे की चपेट में रहा। छह जोड़ी flight cancel, Air India divert होकर आई, सत्रह विमान लेट। पटना में मंगलवार को घना कुहासा रहने का असर विमानों परिचालन पर भी दिखा। चालू सीजन में पहली बार पटना एयरपोर्ट से ऑपरेट होने वाली छह जोड़ी फ्लाइटें जहां रद्द हुई, वहीं सत्रह विमान देर से आए गए। वहीं दिल्ली से आने वाली एयर इंडिया फ्लाइट ए आई चार सौ नौ पटना आने के बाद कोलकाता डाइवर्ट हो गई और फिर वहीं दिल्ली से आने वाली एयर इंडिया की फ्लाइट ए आई चार सौ नौ पटना आने के बाद कोलकाता डाइवर्ट हो गई और फिर ढाई बजे आई। इसके आने का समय बारह दस बजे है। क्रूड सात दशमलव तीन डॉलर सस्ता, कंपनियां दाम घटाए तो पेट्रोल आठ रुपए सस्ता हो जाए। सरकारी तेल कंपनियों की मुनाफाखोरी एक बार फिर हमारे जेब पर भारी पड़ सकती है। दिसंबर में कच्चे तेल के दाम घटे, उसी हिसाब से कंपनियां दाम घटाती तो पेट्रोल आठ रुपए और डीजल सात रुपए लीटर सस्ता हो जाता। दिवाली से ठीक पहले केंद्र सरकार ने पेट्रोल पर एक्साइज ड्यूटी पाँच रुपए प्रति लीटर जबकि डीजल पर दस रुपए प्रति लीटर घटाई थी। ज्यादातर राज्यों ने भी वैट घटाया, इससे पेट्रोल डीजल की कीमतों में थोड़ी कमी आई। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों के चलते कच्चे तेल की कीमतों में कमी आनी शुरू हो गई। सीएम बोले, झारखंड शराबबंदी नहीं करता, वहां से शराब बिहार शराब आती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि पड़ोसी राज्यों से शराब बिहार आती है, इसे रोकने को सीमावर्ती इलाकों में खास नजर रहे। झारखंड अपने यहाँ शराबबंदी नहीं करता, वहां से गड़बड़ सरबर शराब बिहार आती है। झारखंड के लोग शराब चाहते हैं, वहां के लोगों के लिए लोगों ने मुझे इसीलिए बुलाया भी था। मुख्यमंत्री मंगलवार को समाज सुधार अभियान के तहत औरंगाबाद में कार्यक्रम को संबोधित करने के बाद अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। धार्मिक नारों से गूंज उठी नगरी, निकाली गई प्रभात फेरी।
साहिब कमाल श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के जयंती समारोह को लेकर प्रभात फेरी का क्रम श्रद्धा व भक्ति माहौल में जारी है। बोले सो निहाल, सत श्री अकाल, वाहो वाहो गोविंद सिंह के नारों से गुरु नगरी का चप्पा चप्पा गूंज रहा है। देश के कोने कोने से संगत पहुंच रही है। मंगलवार को तख्त साहिब से प्रभात फेरी सुबह साढ़े चार बजे निकलकर अशोक राजपथ से मुख्य मार्ग होते हुए चमडोरिया, हाजीगंज, लकी बिस्कुट रोड, छोटी पटन देवी गली व हरमंदिर गली होते हुए वापस तख्त साहिब लौटी। पटना विमेंस कॉलेज में अब अगले हफ्ते पांच दिनों की होगी पढ़ाई, शनिवार को क्लासेस रही स्थगित। पटना विमेंस कॉलेज की छात्राओं के लिए बेहद अच्छी खबर है। कॉलेज प्रशासन ने मंगलवार को सूचना जारी कर बताया कि जनवरी 2022 से अब शनिवार को सभी क्लासेस स्थगित रहेगी, यानी पटना विमेंस कॉलेज की छात्राओं को हफ्ते में दो दिन छुट्टी मिलेगी, शनिवार और रविवार। लेकिन कॉलेज ने ये साफ कहा है कि शिक्षकों को शनिवार को रेगुलर वर्किंग डे के अनुसार ही आना होगा और कम से कम कॉलेज में पाँच घंटे बिताने होंगे। इस दौरान वे अपने पर्सनल डिपार्टमेंटल काम कर सकते हैं। मार्च तक नवासी अंचलों के 5127 गांवों में जमीन सर्वे का लोकल काम पूरा होगा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग मार्च 2022 तक पहले फेज के 20 जिलों में नवासी अंचलों के 5127 गांवों में चल रहे जमीन सर्वे सर्वे के लोकल कार्य यानी गांवों का सीमा सत्यापन, त्रि सीमाना निर्धारण, किस्तवार और खानापूरी का काम पूरा कर लेगा।
तो आज के अखबारों में प्रकाशित हुई खबरों में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।